दोस्तों, आजकल साउथ के एक्टर्स को हिंदी ऑडियंस खूब पसंद कर रही है। जिस तरीके से बॉलीवुड की फिल्में लगातार फ्लॉप हो रही हैं, उसके बाद तो बॉलीवुड का हर डायरेक्टर और प्रोड्यूसर अपनी फिल्मों में साउथ के एक्टर्स को लेना चाहता है, क्योंकि दोस्तों यही एक मात्र चारा बच गया है बॉलीवुड के पास अपनी फिल्मों को बॉयकॉट होने से बचाने के लिए। देखिए, जब भी बॉलीवुड की कोई बड़ी फिल्म अपडेट आती है या फिर उसका कोई ट्रेलर रिलीज होता है तो उसके दो ही तीन दिन में उस ट्रेलर को लेकर, उस मूवी को लेकर बॉयकॉट का ट्रेंड शुरू हो जाता है और जिसकी वजह से कई फिल्में फ्लॉप हो गई हैं। लेकिन अब लगता है कि बॉलीवुड फिल्म मेकर्स ने इसका तोड़ निकाल लिया है और फिल्म मेकर्स बॉलीवुड स्टार्स के साथ साथ साउथ के स्टार्स को भी कास्ट कर रहे हैं और अब साउथ एक्टर्स की फैन फॉलोइंग की वजह से हिंदी फिल्में भी हिट हो रही हैं। अब दोस्तों, आप सलमान भाई को ही ले लीजिए कि किसी का भाई किसी की जान में salman khan ने पूजा हेगड़े और वेंकटेश का सपोर्ट लिया है। दगुबती वेंकटेश साउथ के जाने माने एक्टर हैं और वहीं फिल्म के एक गाने में रामचरण भी आपको नजर आने वाले हैं। ऐसे में इस फिल्म का काफी गहरा साउथ कनेक्शन हो गया है। इसके बाद अगर हम शाहरुख खान की फिल्मों की बात करें तो सुपरस्टार शाहरुख खान की अपकमिंग फिल्म जवान में भी साउथ के सुपरस्टार नयनतारा और विजय सेतुपति नजर आने वाले हैं और जबकि इस फिल्म को डायरेक्ट साउथ के मशहूर डायरेक्टर एटली ही कर रहे हैं। और दोस्तों, इसके बाद अगर मैं अपकमिंग मूवीज की बात करूं तो वॉर टू में आपको ऋतिक रोशन के साथ जूनियर एनटीआर देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों, एक मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार खबर आई है कि अजय देवगन की अगली फिल्म औरों में कहां दम था में आरआरआर के सॉन्ग नाटू नाटू के लिए ऑस्कर जीतने वाले music director M M Keeravani का म्यूजिक हो सकता है। हालांकि अभी तक इसको लेकर ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं किया गया है, लेकिन बताया जा रहा है कि Ajay Devgn music composer M M Keeravani से मिलने के लिए हैदराबाद गए थे। और दोस्तों, इसके अलावा आपने अयान मुखर्जी की ब्रह्मास्त्र मूवी तो देखी ही होगी, जिसमें आपने रणबीर कपूर, आलिया भट्ट, शाहरुख खान के अलावा नागार्जुन भी देखने को मिले थे और नागार्जुन के किरदार को फैंस ने खूब पसंद भी किया था और इसीलिए इस मूवी ने दुनिया भर में चार सौ करोड़ की कमाई भी की थी। तो दोस्तों, अब इससे साफ हो जाता है कि बॉलीवुड ने नया हैक निकाल लिया है अपनी फिल्मों को बॉयकॉट होने से बचाने के लिए कि अब वो अपनी फिल्मों में बॉलीवुड के एक्टर्स के साथ साउथ के एक्टर्स को भी कास्ट करेंगे ताकि इससे उनकी फिल्में बॉयकॉट होने से बच जाएंगी। बाकी दोस्तों, इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। इसी के साथ मैं आपसे लेता हूँ अलविदा, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद।